इस समय बीजेपी आज है सत्ता में, कल नहीं रहेगी। हम जब यहाँ डिबेट कर रहे हैं तो केवल बीजेपी, कांग्रेस और national conference को सामने रख के नहीं कर रहे हैं। हमारे लिए हमारे देश की एकता, अखंडता, जम्मू कश्मीर का संपूर्ण विलय, सामान्य राज्य के रूप में उसकी स्वीकृति भारत में, ये सबसे बड़ा महत्व है। उसकी कसौटी पर हम बात कर रहे हैं, पहली बात। सेकंड बात हम आते हैं कि 370 हट गया नहीं आएगा, लेकिन घाटी में वहां के लोगों को भड़काकर इसको आग लगाना, वहां के वातावरण को बदलाव चुनाव के माध्यम से सबसे आसान है, क्योंकि यह नहीं है कि 370 हटने से वहां का माहौल पूरी तरह बदल गया है। तो ये जो कोशिश है सब जानते हुए national conference के कि फिर से इसको जो कश्मीरियत हम कहते हैं, मतलब इस्लामी पहचान, और कुछ नहीं है कश्मीरियत। सूफी बात, सूफी में क्या हुआ, उसी में तो पंडित लोग आ गए इसी फारूक अब्दुल्ला के समय। तो वो जो स्थिति है, इस ये खतरनाक है कि तुम्हारा हक तो 1950 के थ्री के पहले था, वो तुम्हारी असली कस, कश्मीरियत थी, शंकराचार्य पर्वत तुम्हारा, तो वो आग लगाने के बाद।
जी।
अब तीसरी बात जो, जो ये बार बार उठा रहे पाकिस्तान के साथ, देखिए ये भारत की अभी तक की गलत पॉलिसी रही जिसको नरेंद्र मोदी ने कंप्लीट खत्म कर दिया, 2015 में हो गए, उसके बाद से खत्म कर दिया। कश्मीर में पाकिस्तान कोई पार्टी है ही नहीं। कश्मीर का के महाराजा हरि सिंह ने उसी इंस्ट्रूमेंट पर साइन किया था जिसमें भारत के 542 अन्य रियासतों पर साइन हुआ था।
बिल्कुल। हम्म।
ये तो नेहरू जी ने, जिसको उनको जेल में बाद में डालना पड़ा, समझे नहीं कि मुसलमान है, मुसलमान है, हमारा हक है, इसलिए शेख अब्दुल्ला को वहां खड़ा कर दिया।
सर ब्रेक का वक्त हो गया। जी
तो, तो सुनिए, तो इसीलिए पाकिस्तान से एक ही बात है कि हमारा जो तुमने ऑक्यूपाई किया हुआ है उसको कब खाली करोगे।
सर, वो मेरी नहीं सुन रहे।
किसी भी सूरत में पाकिस्तान हमारे जब जम्मू कश्मीर के साथ उसका कोई हमारा रिश्ता नहीं।
टेरर सिनारियो बदल गया सर, अब मेरे को बहुत छोटे छोटे जवाब चाहिए। आतंक, टेरर, टेरर सिनारियो बदल गया, आतंक बदल गया।
टेरर सिनारियो 90% घटा है, ये जो बता रहे हैं 90% जो है आंकड़े बताते हैं खत्म। आप पत्थरबाजी की एक कश्मीर, देखिए ऐसा है, कश्मीरी पंडित के बारे में भाजपा को कटघरे में हम खड़ा कर सकते हैं, लेकिन कश्मीरी पंडित के लिए कुछ अगर काम हुआ है तो इसी सरकार में 4200 लोग तो नौकरियों में गए हैं, उनके लिए कॉलोनियां बनी हैं,
कश्मीरी पंडित पत्थरबाजी नहीं होती, सच है। चलिए फिर इसके लिए तो हमें अलग डिबेट चाहिए कश्मीर पर, क्योंकि
और
उनकी सुरक्षा
बहुत सारे विषय आ जाएंगे। जी सर,
एक एक लाइन
की कोशिश हो रही है।
अच्छा सर ब्रेक का समय।
एक लाइन सिर्फ, कश्मीरी पंडितों पर जब सवाल आता है तो ये घाटी के मुसलमानों पर सबसे बड़ा सवाल है। और ये भी सवाल आता है कि जहां मुस्लिम बहुल हो जाएगा क्या वहां डेमोक्रेसी का तरीका बदल जाएगा?
अब वो तो जो, अब वहां तो जो लोग रहते हैं वही रहते हैं।
नहीं नहीं, अरे ये आप ये बात तो करना पड़ेगा ना भाई, वहां से आदमी बैठ के पूरे देश को कुछ कह देता है तो हमें बात तो करना पड़ेगा
वो स्थिति बदली थोड़ी है।
आप कश्मीर की डेमोग्राफी बदलकर पंडितों को ले जाएंगे, ये वादा नहीं था ना।
ना। हम डेमोग्राफी की कहां बात हो
वादा तो
तो
रही
यही था कि कश्मीर
वो तो वहां रहेंगे ही जो रह रहे हैं।
है, लेकिन मैं उनकी ही तो बात कर रहा हूं।
वो तो वहां थे ही।
हाँ,
क्या उनमें से जितने लोग जिन्होंने कश्मीरी पंडितों के घर कब्जे कर रखे, बुलाया क्या इतने दिनों में?
तो पंडित तो हर्षवर्धन जी, आप सु, आप सुनिए बात को, ये कश्मीरी पंडित यही इसी सरकार से ये कहते हैं कि तुम हमको वहां क्यों भेजना चाहते हो।
यह भी तो बात होनी चाहिए ना। सरकार सरकार यही तो मैं कह रहा हूं, सरकार ऐसे भेज दे तो मुश्किल में आ जाएंगे ना।
ठीक है।